हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका weRtech YouTube channel पर। आशा करता हूँ सभी लोग बढ़िया होंगे। तो आज मैं फिर से आ गया हूँ आपके लिए एक बढ़िया सा इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके। तो वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए आज के वीडियो में जो है अभी यहाँ पर pm kisan में जो ई के वाई सी हो रही थी वो अभी तक ओ टी पी से हो रही थी और बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन के थ्रू भी हो रही थी, पर अब जो है ओ टी पी के थ्रू सारा बंद कर दिया गया है। यहाँ पे जो भी है फिंगरप्रिंट से हो रहा है। तो यहाँ पर फिंगरप्रिंट में काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम आ रही है। तो आज हम जानेंगे कि मॉर्फो की फिंगरप्रिंट की सेटिंग किस तरीके से करनी है। यहाँ पर जो होता था लाइट नहीं आती थी डिवाइस में, तो हम जानेंगे अभी इस सेटअप के द्वारा और पूरी तरीके से यहाँ पर आपकी जो डिवाइस है वर्क करेगी। तो वीडियो में बने रहिएगा। तो देखिए ये जो हम सबसे पहले गूगल पे आ जाएंगे और यहाँ पर RD service सर्च कर देंगे। ये सिर्फ मॉर्फो के लिए है अभी, तो इसके लिए आप अभी सिर्फ मॉर्फो का देखेंगे, मंत्रा का आगे वीडियो आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए सबसे ऊपर आपको दिखेगा R D service online dot com, ये मॉर्फो की वेबसाइट है, इसे खोल लेंगे इस तरीके से। अब देखिए यहाँ पर जो आपको इस तरीके से पूरा दिखेगा, यहाँ पर जो वेबसाइट का इंटरफेस होता है। अब आप ऊपर देखेंगे यहाँ पर डाउनलोड्स वाले यहाँ पर आएंगे कॉर्नर में, और यहाँ पर देखिए एंड्रॉयड के लिए एक है और यहाँ पर विंडोज़ के लिए तीन है। तो यहाँ पर आपको विंडोज़ के लिए ये वाला जो होता है लोकल होस्ट वाला, ये वाला आपको बीच वाला सेटअप जो है नीचे से सेकंड नंबर, इसे आपको डाउनलोड करना होता है। इसके लिए आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर देखिए डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गई है। तो अभी ये मेरा सेटअप जब तक डाउनलोड हो रहा है तब तक मैं बताता हूँ। यदि आपके पहले पीसी में पहले से ही यहाँ पर जो मार्फो का सेटअप है तो उसे पहले हटाना पड़ेगा। तो आप कंट्रोल पैनल में आएंगे और यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर हम देखेंगे मार्फो का यहाँ पर जो हमारा है, यहाँ पर देखिए मार्फो RD service के यहाँ पर दो होते हैं, आपके में भी होगा। तो RD service पहले हटा देंगे, उसके बाद यहाँ पर स्मार्ट यूएसबी वाला भी हटाना है। तो सबसे पहले इसे हम इंस्टॉल कर देते हैं यहाँ पर, जब तक ये इंस्टॉल अनइंस्टॉल हो रहा है। अब देखिए ये हो गया। अब मार्फो स्मार्ट यूएसबी इसे भी अनइंस्टॉल मार देंगे। तो यहाँ से यस कर देंगे, ओके कर देंगे और यहाँ पर इसे अनइंस्टॉल कर देंगे। ये दोनों चीज़ें अनइंस्टॉल होने के बाद आपको अब बताते हैं आगे क्या करना है। अब देखिए ये दोनों में यहाँ पर मेरे यहाँ पर चेक कर लेंगे, देखिए सब हट गया है मार्फो का। अब यहाँ पर कोई भी सेटअप इंस्टॉल नहीं है। अब आपको अपने यहाँ पर पीसी में सी ड्राइव के अंदर आना है और यहाँ पर देखेंगे कि जो आपके मार्फो के जो फोल्डर यहाँ पर अपने आप क्रिएट हो जाते हैं सेटअप इंस्टॉल होने के बाद। ये देखिए मेरे में यहाँ पर तीन जो फोल्डर दिख रहे हैं मार्फो के। अगर आपको यहाँ पर नहीं दिख रहे हैं तो यहाँ पर प्रोग्राम फाइल्स के दो फोल्डर होते हैं। एक तो ये देखिए फर्स्ट वाला होता है, यहाँ पर आप चेक करेंगे यदि यहाँ पर कोई मार्फो का फोल्डर है तो उसे आप डिलीट कर देंगे, या फिर यहाँ पर देखिए दूसरा वाला यहाँ पर ऐसे यहाँ पर अगर है तो यहाँ पर आप उसे डिलीट कर देंगे। मेरे यहाँ पर सी ड्राइव के अंदर ही वो फोल्डर हैं तीन, देखिए यहाँ पर, तो मैं इन्हें परमानेंटली यहाँ पर डिलीट कर देता हूँ। देखिए इसे यस कर देंगे तो यहाँ से हमारी ये फोल्डर डिलीट हो गए। अब यहाँ से काम खत्म हो गया, इसे हम हटा देंगे। अब देखिए आपको यहाँ पर जो विंडोज़ प्लस are जो होता है विंडोज़ का की कीबोर्ड में और आर उसे एक साथ प्रेस करेंगे तो इस तरीके से रन वाला आइकन खुल जाएगा। अब आपको यहाँ पर जो टाइप करना है, यहाँ पर T E M P temp search करना है और इसे ओके कर देना है। तो यहाँ पर देखिए कंटिन्यू करेंगे तो इस तरीके से टेम्प फाइल्स खुल जाएंगी। ये सारी फाइल्स आपको कंट्रोल ए करके और इन्हें डिलीट कर देना है परमानेंटली, इन्हें भी आप हटा देंगे और यहाँ पर कुछ ये नहीं हटेंगे तो इन्हें सेलेक्ट ऑल करके स्किप कर देंगे, इनसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आप फिर से यहाँ पर विंडोज़ आर दबाएंगे और यहाँ पर देखिए परसेंट टेम्प परसेंट, ये आप ध्यान रखेंगे, इस तरीके से टाइप करेंगे, ओके कर देंगे। फिर से ये जो फाइल्स है इन्हें आपको सेलेक्ट करना है और यहाँ से इन्हें डिलीट कर देना है। फिर से इन्हें स्किप कर देंगे। अब देखिए यहाँ से ये हट गई हैं। अब यहाँ से इसे भी क्लोज करते हैं, फिर से हम इसी जगह पे आएंगे विंडोज़ आर और यहाँ पर आप देखिए प्री फैच, इसे आप सर्च करेंगे, स्पेलिंग आप वीडियो रोक के देख लीजिएगा, इसे सर्च करिएगा, ओके करिएगा, कंटिन्यू करिएगा। उसके बाद इस तरीके से ये फाइल खुलेंगी, इन्हें आप कंट्रोल आल करेंगे, सभी को सेलेक्ट करेंगे कंट्रोल ए से और डिलीट कर देंगे। अब देखिए ये सारा हट गया है। अब इसके बाद अपना पीसी आपको यहाँ पर रिस्टार्ट कर लेंगे और रिस्टार्ट करने के बाद यह यहाँ पर जो हमारा डाउनलोड हुआ है इसे हम शो इन फोल्डर कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर हमारा है, इसे हम एक्सट्रैक्ट कर लेंगे पहले जिप फाइल से। अब देखिए यहाँ पर इस तरीके से खुल गया सेटअप। अब इस फोल्डर को खोलेंगे, यहाँ पर दो फोल्डर दिखेंगे, ऊपर वाला आपको छोड़ देना, नीचे जो सेटअप है उसे हम रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कर देंगे। अब देखिए इस तरीके से यहाँ पर रन हो जाएगा आपका जो पूरा यहाँ पर सेटअप है अपने आप। यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है, कोई भी ड्राइव सेलेक्ट नहीं करनी होती है और मैनुअली इसमें, इसमें कुछ नहीं होता, सारा ऑटोमेटिक हो जाता है, क्योंकि अभी यहाँ पर ये सेटअप मार्फो ने बहुत ही सही बनाया। पहले यहाँ पर मैनुअली आपको सेट करना होता था, जो कि यहाँ पर काफ़ी प्रॉब्लम करता था। अब ये सेटअप ही आपका हर जगह काम करेगा। तो इसे अभी हम देखिए अपने आप ही स्टार्ट हो रही है rd service और देखिए यहाँ पर हमारा कंप्लीट हो गया। आप देखिए यहाँ पर यस जो ऊपर वाला आइकन है यहाँ पर यस पे ही टिक करके फिनिश कर देंगे और अब आपका सिस्टम जो है रिस्टार्ट हो जाएगा। जैसे ही आपका सिस्टम रिस्टार्ट होता है तो आपकी यहाँ पर rd service सक्सेसफुली हो गई है रेडी। तो यहाँ पर आप अपनी जो डिवाइस है उसे यहाँ पर लगाएंगे पीसी में जब, तो उसके बाद आपको एक नोटिफिकेशन आएगा और वहाँ पर दिखेगा कि आपकी डिवाइस रेडी टू यूज हो गई है। तो इस तरीके से आप भी अपना सेटअप करेंगे। आशा करता हूँ आपको समझ आ गया होगा। यदि फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप comment बॉक्स में जाइए, वहाँ पर आप comment करिएगा कि आपको ये प्रॉब्लम आ रही है, हम उसका भी जल्द से जल्द सॉल्यूशन निकालेंगे। और इस तरीके से आप सेटअप करेंगे तो आपका यहाँ पर हंड्रेड परसेंट जो आपकी डिवाइस है काम करेगी और यहाँ पर आपका फिंगर कैप्चर भी हो जाएगा। तो इस तरीके से आप भी अपना यहाँ पर सेटअप इंस्टॉल करेंगे। कोई सी भी विंडो, हर विंडो में ये काम करेगा। जैसे यहाँ पर विंडोज़ इलेवन मैं यूज़ कर रहा हूँ, आप विंडोज़ टेन और सेवन एट सारी यहाँ पर हर विंडो में ये काम करेगा इसी तरीके से। तो यहाँ पर इसी तरीके से आप भी ये फॉलो करेंगे तरीके को। और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करिएगा। तो और इस वीडियो में इतना रहेगा, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।